गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे वर्कशीट फोर का सेकंड क्वेश्चन। कल हमने क्या की थी, एडिशन सीखी थी फ्रैक्शन में, तो आज हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्शन करेंगे। तो one by two minus three by eight, पहले फर्स्ट इनकी क्या करनी है, हमें सब्ट्रैक्शन करनी है, फ्रैक्शन में सब्ट्रैक्शन करनी है। तो क्या करेंगे, जो डिनोमिनेटर में है उसका क्या लेंगे, एलसीएम लेंगे। तो देखो ये टू है और एट है, टू और एट का एलसीएम लेंगे। तो देखो टू और एट क्या एक टेबल पे जाते हैं, यस टू के टेबल पे जाते हैं। तो देखो टू के टेबल पे जाते हैं, टू वन द टू, टू फोर द, ठीक है। फोर किसके टेबल पे जाता है, देखो फोर टू के टेबल पे भी जाता है, फोर के टेबल पे भी, तो ये अकेला है इसलिए मैंने सीधा डायरेक्ट ही फोर के टेबल पे कर दिया, ठीक है। फिर उसके बाद है टू को फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, टू फोर द एट, एट आ गया, तो यहाँ पे लिख दोगे आप एट। फिर क्या करोगे, डिनोमिनेटर में जो चीज़ है उससे डिवाइड करोगे, इससे टू को एट से डिवाइड करो। देखो टू को जब आप एट से डिवाइड करते हो कितना आता है, फोर। फोर को आपने वन से मल्टीप्लाई, यानी कि जो न्यूमिनेटर में जो चीज़ है उसके साथ मल्टीप्लाई करना है, फोर वन द फोर। जैसे एट को एट से डिवाइड करोगे वन आएगा, वन को किससे मल्टीप्लाई करोगे, थ्री से, तो ये हो गया वन बाई एट। देन आपका सेकंड क्वेश्चन है nine by ten minus three by five. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप क्या करोगे, एलसीएम लोगे, फाइव और टेन का देखो आपने एलसीएम लिया, जब आपने एलसीएम लिया फाइव और टेन किसके टेबल पे जाते हैं, फाइव के, तो देखो five one the five, five two the, फिर टू के टेबल पे ये हो गया five two the ten, ten आ गया, ठीक है, टेन आ गया। टेन को टेन से डिवाइड करोगे वन आएगा, तो वन को नाइन से मल्टीप्लाई करोगे देखो नाइन आ गया, माइनस का साइन माइनस का, फाइव को टेन से डिवाइड करो कितना आएगा, टू आएगा, तो थ्री टू द सिक्स, ये देखो सिक्स लिखा हुआ है, नाइन में से सिक्स गए थ्री बाय टेन, ठीक है। Then eleven by twelve minus two by three, twelve और थ्री का एलसीएम लोगे, ट्वेल्व और थ्री के किसके टेबल पे जाते हैं, एक, एक साथ अगर हम बात करें तो थ्री के टेबल पे जाते हैं। तो देखो मैंने यहाँ लिखा है थ्री वन दा और थ्री फोर दा, ठीक है। फोर किसके टेबल पे जाता है, टू के टेबल पे भी जाता है, फोर के टेबल पे भी, सीधा डायरेक्ट मैंने फोर के टेबल पे लिया, थ्री फोर दा ट्वेल्व कर दिया। ट्वेल्व को ट्वेल्व से डिवाइड करोगे क्या आएगा, वन, वन को इलेवन से मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा, इलेवन, माइनस माइनस थ्री को किससे डिवाइड करना होगा, ट्वेल्व से, थ्री को ट्वेल्व से डिवाइड करो कितना आएगा, फोर आ जाएगा, थ्री फोर का होता है ना फोर, फोर को आपने इस जो न्यूमिनेटर में है उसके साथ मल्टीप्लाई कर देना है, फोर टू द एट, तो एट आ गया, ठीक है। सेम यही थ्री और एट का एलसीएम लोगे, ये देखो मैंने एलसीएम लिया हुआ है, एलसीएम लेने के बाद फिर वही जो आएगा, जैसे मान लो एलसीएम लेके ट्वेंटी फोर आया, ट्वेंटी फोर, थ्री को ट्वेंटी फोर से डिवाइड करो एट आएगा, एट को टू से, eight two the sixteen, minus minus eight three the, eight three the twenty four, three two the six, तो टेन बाई ट्वेंटी फोर आ गया। देन आपका है ई पार्ट।
ई पार्ट है four four the sixteen, seven, four four the sixteen, sixteen में वन ऐड करेंगे सेवनटीन आ जाएगा, ठीक है, माइनस थ्री बाई एट, ठीक है, थ्री बाई एट आ गया। फोर और एट का क्या लेंगे अब हम, एलसीएम लेंगे। तो देखो फोर और एट का एलसीएम लिया, four one the four, four two the eight, two के टेबल पे ये कर दिया, four two the eight, eight LCM आया, फोर को एट से डिवाइड करो टू आएगा, तो टू को सेवनटीन से multiply, seventeen to the thirty four होता है, ठीक है, एट को एट से डिवाइड करोगे वन, ये थ्री, थर्टी वन आ गया बाई एट। वही मिक्स्ड फ्रैक्शन है उसको ब्रेक करो, five three the fifteen, fifteen और फोर कितने हो गए nineteen, ten to the twenty, twenty में वन ऐड करोगे ट्वेंटी वन हो गए, ठीक है। वही एलसीएम लिया, सिंपल फॉर्म आ गई, फाइव बाई टेन आ गया, फाइव और टेन, फाइव के टेबल पे five one the five, five two the, तो ये देखो ये आपका आ गया। देखो फाइव को टेन से डिवाइड किया कितना आएगा two, nineteen to the thirty eight, minus ten को टेन से डिवाइड करोगे वन आएगा, वन को ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई करोगे तो ट्वेंटी वन आएगा, ठीक है। फिर आपने इसको माइनस किया तो आपका ये आंसर आ गया। देन है एट, अब एट का एलसीएम तो एट ही होगा, एट ले लिया, एट को वन को एट से डिवाइड करोगे कितना आएगा, वन के टेबल पे एट किस नंबर पे, एट नंबर पे, तो एट को आपने फोर से multiply, eight four the thirty two, minus eight को एट से डिवाइड करोगे वन तो ये थ्री हो गया, थर्टी टू को थ्री से माइनस करोगे ट्वेंटी नाइन बाई एट हो जाएगा, ठीक है। Same five to the ten, ten और one eleven, eleven by five minus two one the two और one three, three by two, five और टू का क्या लेंगे, एलसीएम लेंगे, तो ये देखो, ठीक है।